Welcome dear students to the Easy Econ Gyan. आज हम बात करने वाले हैं COVID 19 के कारण इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के मूल्यांकन पद्धति में जो बदलाव हुआ है उस बारे में। और यह जो इस प्रेजेंटेशन में हम सेकेंड ईयर एवं थर्ड ईयर के एग्जाम पैटर्न में जो बदलाव हुआ है उसके बारे में बात कर रहे हैं। ध्यान रहे कि यह जो बदलाव है केवल सेकेंड सेमेस्टर 2019-20 के लिए लागू किया गया है, तो आप इसे अच्छे से समझें। समझने के लिए वीडियो को ध्यान से देखें, पूरा देखें। चलिए देखते हैं। तो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय की जो 127वीं एकेडमिक मीटिंग की गई है उसमें यह डिसीजन लिया गया है यूजी के लिए, और अभी हम बात कर रहे हैं केवल फर्स्ट ईयर के लिए। तो यह जो मीटिंग हुई थी वो हुई थी आपकी 21 मई 2020 को। 21 मई 2020 को ये जो मीटिंग की गई है उसके डिसीजंस के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो इस मीटिंग में कोविड 19 के कारण जो एग्ज़ाम नहीं हो पा रहे हैं उसके संबंध में जो डिसीजंस लिए गए हैं उस परिवर्तनों के बारे में हम इसमें बात करने वाले हैं। सो डियर स्टूडेंट्स, जो इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय की 127वीं मीटिंग हुई है उसमें जो डिसीजन ले गए हैं लिए गए हैं खास करके सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर स्टूडेंट्स के लिए, उसकी हम यहाँ बात कर रहे हैं। जैसे कि कहा गया है कि इस बार इवेल्युएशन का मेथड जो होगा वो होगा दो आधार पर। पहला होगा इंटरनल असेसमेंट और दूसरा होगा assessment based on past performance. तो इंटरनल असेसमेंट जो होगा उसमें जो आपने मिड टर्म दिया है वह एक पॉइंट होगा, आधार होगा, और दूसरा होगा प्रैक्टिकल मार्क्स जो आपके क्लास टीचर या कोर्स टीचर्स आपको देंगे। दूसरा जो बात की गई है असेसमेंट जो पास्ट परफॉर्मेंस, तो पास्ट परफॉर्मेंस से यहाँ मतलब है कि अभी तक आपने जितना स्कोर किया है इस सेमेस्टर तक, मतलब जो प्रथम सेमेस्टर आपका 19-20 का था तब तक, है ना, तो उसके आधार पे जो सीजीपीए आपका बना होगा उसी को आधार मानते हुए आपके कैलकुलेशन किए जाएंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं केस वन। केस वन से तात्पर्य है ऐसे कोर्सेज जिसमें प्रैक्टिकल्स भी हैं, ठीक है। तो वहां पे मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन आप सभी को पता है कैसा होता है। 10 मार्क मिड टर्म के होते हैं, 30 मार्क प्रैक्टिकल के होते हैं और 60 मार्क्स जो होते हैं वो होते हैं आपके फाइनल थ्योरी एग्जामिनेशन के। तो मिड टर्म के मार्क्स कैसे दिए जाएंगे? जिसका मिड टर्म हो गया है उसके तो मिड टर्म मार्क्स दे ही दिए गए होंगे, परंतु जिस कोर्सेज का मिड टर्म नहीं हुआ है उस कोर्सेज के लिए मिड टर्म के मार्क्स आपको डिस्ट्रीब्यूट किए गए असाइनमेंट के बेस होंगे। तो आप अच्छे से असाइनमेंट बनाएं अगर आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करना है तो, ठीक है। वैसे ही प्रैक्टिकल की जब हम बात करते हैं तो प्रैक्टिकल के लिए जो आपके मार्क्स होंगे वो किस आधार पे दिए जाएंगे? उसका आधार होगा कि आपकी, आपने कितनी क्लासेस की है, आपकी अटेंडेंस कैसी रही है, साथ ही साथ आपने जो प्रैक्टिकल रिकॉर्ड्स बनाए हैं या बनाए थे कब तक, 16 जनवरी से 16 मार्च 2020 के मध्य, है ना। तो इसी आधार पे आपको मार्क्स मिलेंगे। कोई एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं आएगा, कोई एग्जामिनेशन नहीं होंगे, इन्हीं आधार पे आपको प्रैक्टिकल के मार्क्स भी मिलेंगे। लास्ट एंड इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है कि आपके जो थ्योरी एग्जाम होने थे उसका क्या होगा, तो उसके लिए भी यहाँ यूनिवर्सिटी ने सिस्टम बनाया है कि जो असेसमेंट होगा वो यूनिवर्सिटी के द्वारा आपके जो फर्स्ट सेमेस्टर तक जो आपका सीजीपीए था, है ना, ग्रेड पॉइंट बना है, जैसे 10 में से 7, 10 में से 8, 10 में से 9 या 10 में से 5, जो भी आपका होगा उस आधार पे। चलिए इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो जो केस वन है जिसमें प्रैक्टिकल भी है हमारे कोर्सेज में, उसमें जो हमारे पासिंग मार्क्स होते हैं तो मिड टर्म के 10 मार्क्स और आपके थ्योरी के 60, इसको मिला के टोटल 70 में से आपको 35 पासिंग मार्क्स लाने होते हैं, ठीक है। तो यूनिवर्सिटी ने जो फॉर्मूला बनाया है कैलकुलेशन का वो इस प्रकार है कि जो आपके टोटल थ्योरी मार्क्स है जो कि 60 हैं और इनटू जो आपका सीजीपीए है फर्स्ट सेमेस्टर तक जो भी होगा वो, उसको डिवाइड करेंगे हम कितने से, 100 से। देखिए चलिए यहाँ समझते हैं कि अगर कोई स्टूडेंट्स है जिसका सीजीपीए 7 है, 10 में से 7 है, तो उसे 70% मार्क्स यूनिवर्सिटी के द्वारा एक कैलकुलेशन के लिए लिया जाएगा। तो उसका मल्टीप्लिकेशन या फॉर्मूला बेस्ड कैसा बनेगा, तो 60 जो आपके फुल मार्क्स है गुणा 70% है ना मार्क्स जो आपको दिए जाएंगे डिवाइडेड बाई 100 जो परसेंटेज निकला है, तो आपको 60 में से 42 मार्क्स दिए जाएंगे। पासिंग के लिए आपको चाहिए थे 35, मतलब ऐसे स्टूडेंट्स जो ये, ये या 35 से ज़्यादा स्कोर करते हैं वो पास होंगे, ठीक है। दूसरी कंडीशन, ऐसे स्टूडेंट्स जिनका सीजीपीए कम है, मान लेते हैं कि 5 है 10 में से, मतलब 50% मार्क्स उन्हें दिए जाएंगे, तो 60 इंटू फिफ्टी डिवाइडेड बाई 100 मतलब 50%, तो उन्हें मिलेंगे 60 में से 30, 50% मार्क्स उसके अलॉट होंगे। तो हमें चाहिए थे 35 पासिंग के लिए, तो ऐसे स्टूडेंट जो 35 से कम पाएंगे वो होंगे फेल, ठीक है। तो यही जो आपका है, ऐसे स्टूडेंट्स जो हो जाएंगे फेल, उन्हें ही Carry forward किया जाएगा। Carry forward का मतलब ये नहीं है कि उन्हें जनरली प्रमोट किया गया है, उन्हें कोई एग्जाम देने की जरूरत नहीं होगी। उन्हें एग्जाम देना पड़ेगा कब, जब सेकेंड सेमेस्टर, अगले वर्ष का सेकेंड सेमेस्टर आएगा, मतलब उन्नीस, बीस इक्कीस का जो सेकेंड सेमेस्टर आएगा, तब उन्हें ऐसे फेल्ड कोर्सेज के अपने एग्जाम्स देने होंगे।
चलिए देखते हैं केस टू। केस टू ऐसे ही विषय के लिए है जिसमें केवल थ्योरी एग्जाम्स हैं, मतलब जिसमें प्रैक्टिकल नहीं है। तो वहां पे आप सभी जानते हैं कि मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन कैसा होता है। तो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन आपका मिड टर्म का होता है दस मार्क्स और थ्योरी का होता है नाइन्टी मार्क्स, है ना। तो इसी तरह का आपका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो यहाँ पे मार्क्स कैसे तय किए जाएंगे, तो जिसके मिड टर्म हो चुके हैं उनके लिए तो मिड टर्म के मार्क्स जो अलॉट हुए हैं वही दिए जाएंगे एक्चुअल मार्क्स। परंतु जहां मिड टर्म या जिस कोर्स के लिए मिड टर्म एग्जाम नहीं हुए हैं उनका जो इवेल्युएशन होगा असाइनमेंट बेस्ड होगा। तो असाइनमेंट्स को आपको अच्छे से बनाना है, ये सभी को बहुत ध्यान देने वाली बात है, ठीक है। तो उस आधार पे, असाइनमेंट के आधार पे आपके मिड टर्म के मार्क्स दिए जाएंगे। वैसे ही थ्योरी जो आपकी नब्बे मार्क्स का थ्योरी होता है जिसमें केवल केवल थ्योरी कोर्सेस होता है, तो वहां पे जो यूनिवर्सिटी सिस्टम अपना रही है वहां पे यूनिवर्सिटी जो आपका जो सीजीपीए है, आपका जो सीजीपीए है फर्स्ट सेमेस्टर तक, है ना, उन्नीस बीस, मतलब आपने जो फर्स्ट सेमेस्टर में एग्जाम दिए थे इस वर्ष से उन्नीस बीस में, वहां तक मिला के आपका जो सीजीपीए बना है उस आधार पे ही आपको मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। उसके लिए यूनिवर्सिटी ने एक फॉर्मूला बनाया है, उसे हम समझने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट स्लाइड में, ठीक है। तो जो केस टू है, केस टू जो हम बात कर चुके हैं, ऐसा है केस टू में जिसमें केवल थ्योरी एग्जाम होने वाले हैं या ऐसा कोर्स है जिसमें केवल थ्योरी है, ठीक है। तो ऐसे में हमें जो मार्क्स चाहिए होते हैं पास होने के लिए क्या होते हैं, हमारा जो मेन एग्जाम होता है वो कितने मार्क्स का होता है, नाइन्टी, और मिड टर्म होता है दस मार्क का। तो कुल मिला के हमारे टोटल मार्क्स जो बनते हैं वो बनते हैं सौ। उसमें से हमें लाने होते हैं पास होने के लिए मिनिमम फिफ्टी मार्क्स, ठीक है। तो जो यूनिवर्सिटी ने फॉर्मूला तय किया है वो इस प्रकार है। जो टोटल थ्योरी मार्क्स है, जो अंतिम पेपर होता है नाइन्टी मार्क्स का, और आपका जो सीजीपीए पास्ट परफॉर्मेंस जो है, है ना, फर्स्ट सेमेस्टर तक का जो आपका परफॉर्मेंस है उसका मल्टीप्लाइड बाई वो प्लस डिवाइडेड बाय जो टोटल मार्क्स है आपके वो, ठीक है। इसको हम एक केस के द्वारा समझते हैं, एग्जाम्पल के द्वारा। जब स्टूडेंट्स का सीजीपीए पिछले सेमेस्टर तक सात था दस में से, तो इससे यूनिवर्सिटी सेवेंटी परसेंट मार्क्स देगी फाइनल एग्जामिनेशन के। तो फाइनल एग्जामिनेशन के नाइन्टी मार्क्स थे इंटू सेवेंटी डिवाइडेड बाई हंड्रेड, मतलब सत्तर प्रतिशत मार्क्स देने वाले हैं। तो सही ये सत्तर प्रतिशत मार्क्स कितना हुआ, सिक्सटी थ्री, और हमें चाहिए थे पासिंग के लिए फिफ्टी, है ना। तो ऐसे स्टूडेंट जो फिफ्टी से ज्यादा लाएंगे वो सभी पास होंगे। दूसरा केस जो है जिसमें स्टूडेंट्स का सीजीपीए, किसी स्टूडेंट का सीजीपीए पांच है, है ना, केवल पांच है सीजीपीए, तो उसे 50 प्रतिशत मार्क्स दिए जाएंगे। फॉर्मूला के आधार पे 90 इंटू फिफ्टी डिवाइडेड बाई हंड्रेड, तो उसे मिलेंगे कितने, 45 मार्क्स, मतलब 50 से कम। तो ऐसे स्टूडेंट जिन्हें 50 से कम मिलेंगे वो फेल होंगे और उन्हें क्या किया जाएगा, Carry forward, है ना। Carry forward का मतलब है कि उन्हें अगले वर्ष सेकेंड सेमेस्टर में, मतलब 20 और 21 में सेकेंड सेमेस्टर जो होगा उसमें उन्हें एग्जाम दिलाना होगा, कोर्स को पास करना होगा।
तो जो चेंजेस किए गए हैं मेजर वो क्या-क्या हैं उसको हम देखते हैं। तो और ये चेंजेस किनके दिशा निर्देशों पे किए गए हैं, वो है जो एडवाइजरी दी गई है यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन यूजीसी और ICAR Indian council of agriculture के द्वारा, उसके आधार पे यह डिसीजंस लिए गए हैं। तो क्या है वो पॉइंट, वो हम देखते हैं। तो पॉइंट ए ये हमें बताता है कि इवेल्युएशन जो है, जो मूल्यांकन किया जाएगा स्टूडेंट्स का, वह किस आधार पे किया जाएगा। तो उसका प्रथम आधार है इंटरनल इवेल्युएशन बाय टीचर। जो भी कोर्स टीचर आपको किसी कोर्स को पढ़ा रहे थे उनके द्वारा जो मार्क्स आपको दिए जाएंगे वह भी, उसका भी एक आधार है। और उसका आधार है कि आपने जो प्रैक्टिकल क्लासेस की हैं 27 नवंबर 2019 से लेके 16 मार्च 2020 के मध्य, उसके आधार पर उसमें आपने कितनी सिंसियरिटी दिखाई है, कितनी आपकी अटेंडेंस है, इन सभी आधार पे आपका दिया जाएगा। ठीक है। दूसरा है past performance as per CGPA। तो आपका फर्स्ट सेमेस्टर तक जो कॉमन ग्रेड पॉइंट एवरेज था उसके आधार पर, सीजीपीए के आधार पर, परंतु यह जो है वो फर्स्ट ईयर के एप्ली के लिए एप्लीकेबल नहीं है, वो भी हम आगे की स्लाइड्स में समझेंगे। पॉइंट बी यह है कि जो ये इंटरनल इवेल्युएशन किया जाएगा उसको सबमिट करेगा कोर्स टीचर। फॉर एग्जांपल अगर आपका इकोनॉमिक्स का कोई टीचर है, उसने आपकी कोई क्लासेस ली है, उसके आधार पे उसने अपने इंटरनल मार्क्स दिए हैं और साथ ही साथ जो पास्ट परफॉर्मेंसेस है वो यूनिवर्सिटी ने अपनी तरफ से सबमिट किया है, उन दोनों को मिला करके एक सम कैलकुलेट किया जाएगा, एक एवरेज बनाया जाएगा, जो ही आपका एक फाइनल स्कोर होगा। और ये जो पॉइंट बी है ये खास करके सेकेंड ईयर थर्ड ईयर के लिए एप्लीकेबल है, फर्स्ट ईयर के लिए एप्लीकेबल नहीं है। ठीक है। पॉइंट सी जो बात कर रहे हैं, इसमें बात की गई है Carry forward की। बहुत से स्टूडेंट्स अभी भी कंफ्यूज्ड है कि ये जो Carry forward है वो General promotion है, तो ये General promotion नहीं है, इसका आपको ध्यान रखना है। तो क्या बात है, तो Carry forward में कहा गया है कि ये जो इवेल्युएशन का पैटर्न अप्लाई किया गया है, ठीक है,
जो इंटरनल इवेल्युएशन के द्वारा होगा, अगर उस आधार पे इवेल्युएशन के बाद अगर स्टूडेंट फेल कर जाता है उस सब्जेक्ट में, वो फेल हो जाता है या बैक हो जाता है, तो उसे अगले साल के लिए Carry forward किया जाएगा। मतलब फर्स्ट ईयर सेकेंड सेमेस्टर का स्टूडेंट सेकेंड ईयर में भी Carry forward होगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर जैसे हम छः सब्जेक्ट से ज़्यादा बैक होते हैं तो उसे वापस फर्स्ट ईयर का में रहना पड़ता है, परंतु अभी की जो सिचुएशन है वो एबनॉर्मल है, है ना। तो नॉर्मल सिचुएशन में उसे फर्स्ट ईयर में ही रहना होता, परंतु अभी अगर वो छः से भी ज़्यादा बैक है तो उसे Carry forward किया जाएगा आगे सेकेंड ईयर में, परंतु उन छः सब्जेक्ट को उसे क्लियर करना होगा, उन एग्जाम्स को क्लियर करना होगा। और कब? जब अगले वर्ष यह एग्जाम होंगे सेकेंड सेमेस्टर के, तब। ठीक है, तो ये इन पॉइंट्स का हमें ध्यान रखना है कि ये Carry forward किया जा रहा है, आपको General promotion नहीं दिया जाए। General promotion अगर होता तो आपको दोबारा एग्जाम देने की ज़रूरत नहीं होती, परंतु आपको दोबारा एग्जाम देना पड़ेगा, कोर्स पास करना पड़ेगा, तभी आप आगे जा पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, पॉइंट डी। पॉइंट डी ये कहता है कि ऐसे स्टूडेंट्स जो चाहते हैं कि उनको अच्छे मार्क्स आ सकते थे, ऐसे कई स्टूडेंट्स हैं जैसे जो टॉपर्स हैं, उनका भी ये पॉइंट होगा कि भाई हमें तो अच्छे मार्क्स मिल सकते थे, पर ये एवरेज सिस्टम जो EVALUATION system लागू किया गया इसके कारण हमें उतने अच्छे मार्क्स नहीं मिल रहे। तो उसके लिए भी कहा गया है कि ऐसे स्टूडेंट्स जो अपने ग्रेड्स को सुधारना चाहते हैं उन्हें भी नेक्स्ट ईयर सेकेंड सेमेस्टर में ही दोबारा एग्जाम देने का मौका मिलेगा, अगर वह चाहते हैं तो, है ना। तो वो अगर वो एवरेज मार्क्स से खुश है तो ठीक है, उन्हें कोई दिक्कत नहीं, वो आगे की क्लासेस की आगे के एग्जाम्स थे। परंतु अगर वो चाहते हैं कि मुझे इस सब्जेक्ट में और अच्छे मार्क्स मिल सकते थे अगर मैं इसे लिखता तो, तो वो अगले साल इसी सेकेंड सेमेस्टर में उसका एग्जाम दे सकते हैं। और फिर क्या होगा, तो जो अभी आपको एवरेज मार्क्स इस इंटरनल इवेल्युएशन के आधार पर मिलेंगे उसे क्या किया जाएगा, उसे कैंसिल कर दिया जाएगा, और जो आप नया एग्जाम लिखेंगे उस आधार पे जो आपको नंबर मिलेंगे उसे ही आपके फाइनल सीजीपीए में कैलकुलेट किया जाएगा या जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, तो पॉइंट नंबर डी यह कहता है कि जो स्टूडेंट बाद में भी लिखना चाहते हैं उनके लिए ये पॉइंट डी है। पॉइंट ई यह कहता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, कि यह जो नियम बनाया गया है वो केवल और केवल 19-20 ओबी सेकेंड सेमेस्टर के लिए या करंट एकेडमिक सेशन के लिए ही है। ठीक है, तो ये केवल अभी के लिए है। पॉइंट एफ यह कहता है कि अभी की सिचुएशन में जो भी मार्क्स आपको मिलेंगे उसके आधार पे चाहे आप फेल हो रहे हो या पास हो रहे हो, आपको कोई भी रिवैल्यूएशन या रीटोटलिंग की मान्यता नहीं होगी अभी की सिचुएशन में। एंड पॉइंट जी ये कहता है कि अदर जो रूल्स हैं वो वैसे ही रहेंगे, जैसे अगर आप ग्रेस मार्क लेना चाहें तो या इत्यादि। तो thank you for watching, hope you like the video. आप इस आपको समझ आया होगा।